केंद्री मंत्री जोती रादिती सिंध्या के बेटे महार्यमेन की कमपनी के साथ 12 लाख रुपए की धोखा धड़ी हुई है सब्जी कारुबार करने वाली हाइपर ग्रोसर प्राइवेट लिमिटेट कमपनी के साथ ये फ्रॉड हुआ है बताते चली कि ये जाल साथी कमपनी के प्रॉक्रमेंट मैनिजर और उसके साथ ही वैंडर्स ने की है कमपनी के डाइरेक्टर केंद्री मंत्री जोती रादिती सिंध्या के बेटे महार्यमन सिंध्या और उनके पार्टनर सूरियाश जैन है पुलिस अधिकारियों ने इसकी पुस्टी की है, हाई प्रोफाइल मामला सामने आने पर जाल साजी में शामिल लोगों को तलाश किया जा रहा है उतकर शेंडे निवाशी श्रीधर अपार्टमेंट ने पुलिस को बताया वह हाईपर ग्रोसर कमपनी में प्रवंदक है दो साल पहले 16 अप्रेल को कमपनी में शिवम गुपता को लक्षमी गंज मंडी से प्रोक्यूर्मेंट मेनेजर के पद पर पदस्त किया गया था 19 माई को कमपनी का लेखा जोखा चेक करने पर पता चला प्रोक्यूर्मेंट मेनेजर शिवम गुपता ने बाहर के लोगों के साथ साथ गार्ट कर कमपनी से 12 लाख रुपए की ठगी की है उतकईश ने पुलिस को बताया ठगी पकड़े जाने पर शिवम गुपता ने भी हामी भरी है उसने कुछ नए और पुराने वेंडर के साथ मिलकर जाल साजी की है उसके साथ ठगी में हिंदराज कुश्वा, विभूर यादव, राहुल कलोटा, विराट चाटव, अर्मान खान और कमल साहु शामिल थे सर्विस टेक्स का पैसा भी ठगा हाइपर ग्रोसर कमपनी छोटे खिसानों से नकत खरीदी करती है, जबकि बड़े सोदे ओनलाइन होते हैं इसमें सर्विस टेक्स भी कमपनी वसूलती है शिवम दो साल तक कमपनी का सर्विस टेक्स का पैसा भी चुराता रहा पुलिस के मताबिक कमपनी के प्रॉक्यूर्मेंट मैनीजर शिवम गुपता ने शाम ट्रेंडिंग कमपनी के नाम से फर्म बनाई थी शिवम और उसके साथ ही फर्जी फर्ण के नाम से सस्ते दाम पर सब्जी खरीद कर हाइपर ग्रोसर कंपणी को महेंगे दामों पर बेचते थे हाइपर ग्रोसर कंपणी के मेनेजर ने फर्जी फर्म बना कर असली कंपणी के साथ 12 लाख रुपए की ठगी की है जाल साजी में मैनेजर समय तीन लोग शामिल है आरोपियों पर केस दर्ज किया गया है